नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। सोशल मीडिया में एक बुजुर्ग की दो महिला सिपाहियों द्वारा पिटाई का Video Viral हो रहा है। ये वीडियो कहाँ की है, दोनों महिला सिपाही बुजुर्ग पर क्यों टूट पड़ती है, ये हम आपको बाद में बताएंगे। देखा आपने वीडियो, ये बिहार के कैमूर जिले के भभुआ थाना क्षेत्र का वाकया है, जहां पर एक बुजुर्ग को दो महिला सिपाही पीट रही हैं। जिस बुजुर्ग की पिटाई महिला सिपाही कर रही हैं उनका नाम नवल किशोर पांडे हैं और पेशे से शिक्षक हैं। पिछले 40 सालों से वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं। रोजाना वो स्कूल साइकिल से जाते हैं और उसी से वापस लौटते हैं। रोज की तरह नवल किशोर पांडे स्कूल से बच्चों को पढ़ाकर अपनी साइकिल से घर लौट रहे थे। तभी भभुआ शहर के एकता चौक के पास उनकी साइकिल किसी वजह से गिर गई। भभुआ थाने की तरफ से यातायात के लिए तैनात दो महिला सिपाही उनके पास गई और कहा कि अपनी साइकिल तत्काल हटाइए, ट्रैफिक में दिक्कत आ रही है। उस साइकिल को हटाने में देर कर रहे थे। अब उम्र की वजह से कर रहे थे या कोई और वजह थी, इसी में बहस बढ़ गई और महिला सिपाहियों ने न उम्र देखी और न उनकी परिस्थितियां, फिर दोनों उनसे उलझ गई, हाथापाई और फिर डंडे से हुई जोर आजमाइश। बुजुर्ग शिक्षक की उम्र 70 साल के आसपास बताई जा रही है और वह कैमूर जिले के ही सोनहन थाना क्षेत्र के बरौली गांव के निवासी हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए, यदि बात इतनी सी है तो बात से भी बात बन सकती थी। जीवन में माँ बाप के बाद यदि किसी का स्थान आता है तो गुरु का, बल्कि माँ बाप से भी बढ़ कर के गुरु को स्थान दिया गया है अपनी संस्कृति और सभ्यता में। यदि उनसे कोई चूक हुई भी तो क्या इसका इलाज यही था, या समझा बुझा करके खुद भी साइकिल उठा करके किनारे करके समस्या से निपटा जा सकता था? फिर महिला सिपाहियों को क्यों आया इतना गुस्सा? क्या इसके पीछे और भी कोई कारण है? जैसे ही जानकारी मिलेगी आपको अपडेट करेंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.